hi friends, khana khazana kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए rikwach की recipe लेके आई हूँ। आज बारिश का मौसम है, बहुत ही बारिश के मौसम में सबका बहुत ही मन करता है गरम गरम आलू बड़ी या भजिया कुछ भी मिले तो, और चाय के साथ मिले तो उसकी बात ही क्या है। चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने मूंग की दाल ली है भिगाई हुई। ये रात को मैंने भिगो कर रख दिया था पाँच से छः घंटे के लिए और इसका छिलका मैंने हटा दिया है। बहुत ही अच्छे से ये फूल चुकी है। ये मैंने arbi ke patte लिए, इसे मैंने धो लिया है, अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। ये मैंने adrak लिया 1 इंच, hari mirch, जीरा और लहसुन। इन सब का हम एक बारीक पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। ये दाल का हम दरदरा पेस्ट तैयार करेंगे और पत्ते को हम जैसे काटते हैं बारीक पालक के जैसा वैसा काट लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसका दरदरा पेस्ट तैयार कर लिया है। ये हमने लहसुन, जीरा और adrak का भी पेस्ट तैयार किया है। और ये हमने arbi ke patte काट लिए हैं। जिस तरह हम पालक के पत्ते काटते हैं बिल्कुल उसी तरह हमने इसे भी काटा है बारीक बारीक। चलिए हम आगे की प्रोसेस करते हैं। ये दाल के अंदर हम हींग डालेंगे। फ्रेंड्स, इसके अंदर हींग थोड़ी ज़्यादा जाती है, इसके हींग का ज़्यादा टेस्ट आता है। आधा चम्मच haldi powder डालेंगे और नमक टेस्ट के according डालेंगे। ये hari mirch का जो हमने पेस्ट तैयार किया वो डालेंगे। और ये पत्तों को हम इसमें एक साथ नहीं डालेंगे, हमें थोड़ा-थोड़ा कर कर इसे डालना है और मिक्स करते जाना है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह हम मिक्स करेंगे इसके अंदर। एक साथ बिल्कुल ना डालें, थोड़ा-थोड़ा ही कर कर डालें इसमें। आप देख सकते हैं मैं किस तरह से कर रही हूँ। फिर से लेंगे थोड़ा और इसमें ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, यकीन मानिए इस तरह से rikwach बनाइए, आपका rikwach बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनेगा। और ये बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है rikwach, इसमें ज़्यादा बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे कर लिया है। बहुत ही अच्छे से हमारा पत्ता इसमें मिक्स हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम आगे की प्रोसेस करते हैं। ये हमने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है, गैस ऑन कर दिया हमने।
गैस को हम स्लो रखेंगे और इस तरह से हाथ पर पानी लगाएंगे और थोड़े-थोड़े दाल के पेस्ट को हाथ पर लेकर इस तरह से फैला लेंगे। आप देख सकते हैं मैं किस तरह से कर रही हूँ। फ्रेंड्स, गैस स्लो ही रखना है, हाई फ्लेम पर बिल्कुल ना रखें गैस को। देखिए फ्रेंड्स, हमारा ऑयल गरम है। फ्रेंड्स, इसे हमें कम आंच के ऑयल में ही गरम करके रखना है। इसे हाई फ्लेम पर बिल्कुल ना तले, नहीं तो हमारा जो rikwach है वो बाहर से लाल हो जाएगा और अंदर से कच्चा ही रह जाएगा। इसके लिए हमें इसे लो फ्लेम पर ही अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन करना है। आप देख सकते हैं मैं किस तरह से एक एक डाल रही हूँ। हमें इसे एक साथ बिल्कुल नहीं डालना है, नहीं तो हमारे rikwach एक दूसरे में चिपक जाएंगे। हमें एक डालकर दो मिनट रुकना है, फिर एक डालेंगे, फिर दो मिनट रुकेंगे। इस तरह से हम सारे प्रोसेस कर कर अपने rikwach को तैयार करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारा rikwach हल्का सा लाल हो चुका है। अब हम इसे पलटेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है हमारा rikwach. फ्रेंड्स, बहुत ही सावधानी से पलटें, वरना तेल आपके ऊपर आ सकता है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा rikwach ब्राउन हो रहा है। फ्रेंड्स, हमें और ब्राउन करना है, इतने पे आप ना उतारें, इसे हमें एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है, तभी हमारे वड़े क्रिस्पी होंगे। देखिए फ्रेंड्स, ब्राउन हो गए। अब मैं निकाल लेती हूँ उन्हें एक प्लेट में। हम इसी तरह से सारे वड़े बनाकर निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, यकीन मानिए, इस तरह से बनाइए rikwach बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनेगा और बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार भी हो जाएगा। इसी तरह हम सारे वड़े बनाकर तैयार कर लेते हैं। मैंने डाल दिया है अपना वड़ा। अब इसे भी हम निकाल लेते हैं। गोल्डन ब्राउन हो चुका है ये हमारा। देखिए फ्रेंड्स, हमारे rikwach तैयार हो गए हैं। कितने स्वादिष्ट और टेस्टी दिख रहे हैं, एकदम क्रंची भी दिख रहे हैं ना। आप इसके टेक्सचर से ही पता लगा सकते हैं कितने क्रंची बने हैं। मुझे बोलने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। फ्रेंड्स, आप इसे चाय के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी लगेगा और बहुत ही मज़ा आएगा इसे चाय के साथ खाने में। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my video.